नमस्कार, मैं शेखर SHAGIRD के इस पेज पर आपका बेहद स्वागत है। सपना याद है आपको? अरे वो फिल्म वाली नहीं भाई, आ, जिसे सोच सोच कर अजय देवगन दिल वाले फिल्म में पागल हो गया था। मैं उस सपने के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। मैं उस सपने के बारे में बात कर रहा हूँ जिसने आइडल बना दिया उन क्रिकेटर्स को, उन लोगों को कि छोटे शहर का भी एक लड़का बड़े-बड़े मुकाम हासिल कर सकता है। इंडियन क्रिकेट में शामिल होकर बुलंदी पर अपना नाम दर्ज करा सकता है। मैं उस सपने के बारे में बात कर रहा हूं जिसे महेंद्र सिंह धोनी ने देखा था। एक छोटा सा शहर रांची, वहां से वो लड़का सपना देखता है Cricketer बनने का। कई परेशानियां उसके सामने हो जाती हैं, बावजूद इसके वो क्रिकेट के, इंडियन क्रिकेट को उस मुकाम तक लेके जाता है जहां आज सब उसके सामने नतमस्तक हो जाते हैं। दो दो बार वर्ल्ड कप दिलाना, इंडियन क्रिकेट को उस मुकाम तक ले जाना जहां सपने हो जाते थे इंडियन क्रिकेट टीम के। खैर, ये बात पुरानी है हाँ, कि धोनी ने सपना देखा, उसे पूरा किया। मैं आज बात दूसरा करने जा रहा हूँ। बात ये करने जा रहा हूँ कि धोनी ने सपना देखना सिखाया भी। ना सिर्फ वो कामयाब हुए, कई लोगों की कामयाबी धोनी के सपनों से जुड़ी हुई है। एक वक्त होता था इंडियन क्रिकेट टीम में शामिल होने के लिए पसीने छूट जाते थे लोगों के, क्योंकि इसके पीछे जो वजह थी कि क्रिकेट जो है ज़मींदारों का खेल होता था, पूंजीपतियों का खेल होता था कि आपके पास अगर पैसे हैं, बड़े घर वाले हैं, तो इंडियन क्रिकेट टीम में आप जैन तैन प्रकार आप घुस जाएंगे। लेकिन इस मिथ को किसने तोड़ा? धोनी ने तोड़ा। कामयाबी हासिल की, कैप्टन तक बने इंडियन क्रिकेट टीम के, इंडियन क्रिकेट को बहुत दूर तक लेकर भी गए। अब चलिए बात यहाँ में मैं करने जा रहा हूँ सबसे पहले yashasvi jaiswal की। एशियन गेम में धूम मचा कर रख दी है उन्होंने। लेकिन आपको पता है कि कामयाब बनने के लिए, इंडियन क्रिकेट टीम में शामिल होने के लिए उन्होंने कितने पापड़ बेले हैं? बहुत ज़्यादा। शिवाजी स्टेडियम हो या फिर मुंबई का कई क्रिकेट स्टेडियम, बीच में सोते थे वो, मैदान के बीच में। मैदान के बीच में सो सो कर बड़े Cricketer बनने के सपने उन्होंने देखे। कई परेशानी आई। गर्मी का दिन होता था, ग्राउंड में रात भर वो सोए रहते थे, कई बार कीड़ा काट लेता था उनको। फिर धीरे धीरे उन्होंने जगह बनाना शुरू किया। दिन भर क्रिकेट खेलते थे, प्रैक्टिस करते रहते थे छत्रपति शिवाजी स्टेडियम में।
और फिर रात को वहीं पे सो जाते थे, मैदान के बाहर सो जाते थे। गोलगप्पे वाली भी उनकी कहानी है, लेकिन कहानी उनके चाचा से जुड़ी हुई है, क्योंकि उनके पिताजी गोलगप्पा नहीं, उनके चाचा गोलगप्पा का दुकान लगाते, ठेला लगाते थे और उसी ठेले के पास आके वो सो जाते थे। लेकिन सपने उनके बहुत बड़े थे और इसलिए बड़े थे क्योंकि एग्जाम्पल धोनी ने वहाँ रख दिया था कि भाई छोटे शहर से हो तो क्या हो गया, अगर आपके जज्बे, आपका जुनून बहुत बड़ा है तो छोटा शहर मायने नहीं रखता है। मायने क्या रखता है? आपका जुनून, आपका जज्बा। धोनी ने ये कई खिलाड़ियों को दिखाया और आइडल बन गए, ना सिर्फ यशस्वी जायसवाल के लिए बल्कि Rinku Singh को भी आप देख लीजिए, बहुत गरीब घर से आते हैं वो भी, लेकिन उनके लिए भी धोनी आइडल बने। आइडल बने, उनको आ, क्रिकेट का सपना देखा, खेलने का सपना देखा, परेशानी उनके सामने भी आई। हाल ये हो गया था कि उनको झाड़ू मारने की नौकरी तक करने की सलाह दी गई थी। पढ़े लिखे थे लेकिन वो झाड़ू मारने का काम एक्सेप्ट नहीं किए और किस्मत भी यहीं से चमकी उनकी कि कोलकाता नाइट राइडर ने उनको पचास तिरपन लाख में लगभग खरीदा और खरीदा और उसके बाद गजब का वो खेल खेले भी आईपीएल में। और देखिए आज कहाँ तक पहुँच गए हैं वो। इसमें एक नाम prithvishaw का भी जुड़ा हुआ है। बहुत गरीबी से आगे लड़े वो। वेस्ट इंडीज़ के साथ जब डेब्यू किए वो, सेंचुरी ठोक कर उन्होंने दिखा दिया कि पटना का भी एक लड़का जो है इनके इंडियन क्रिकेट टीम में शामिल हो सकता है, क्रिकेट खेल सकता है, इंडियन क्रिकेट खेल, खेल सकता है। धोनी के साथ ishankishan को भी आप देख लीजिए, झारखंड रणजी से खेलते हैं, आ, लेकिन बिहार से ताल्लुकात है, उनका पैतृक निवास नवादा वगैरह में है और वो भी ज़्यादा गरीब मिडिल क्लास आदमी है, मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। आज yashasvi jaiswal हो, Rinku Singh हो, prithvishaw हो, ishankishan हो, सबके लिए shubhmangill, मैं shubhmangill की भी बात कर रहा हूँ कि पंजाब का एक लड़का, बेहद खेतीहर परिवार से ताल्लुक़ रखने वाला लड़का यह shubhmangill, कैसे गरीबी, तंगहाली, आर्थिक मजबूरी को झेलते हुए इंडियन क्रिकेट टीम तक में शामिल होता है, गजब की बल्लेबाजी करते हैं, कई बॉलर्स उसके सामने नतमस्तक हो जाते हैं। <clears throat> अब ये कहानी जो है कामयाबी की, उसके पीछे सपने बहुत बड़े हैं। सपना देखना किसने सिखाया? धोनी ने सिखाया कि भाई छोटा शहर मायने नहीं रखता है आपके जुनून और आपके जज्बे के आगे। उस मिथ को तो उन्होंने तोड़ दिया हुआ था, धोनी ने तोड़ दिया हुआ था। सपने दिखाने शुरू कर दिए उन्होंने छोटे शहर के, छोटे शहर के युवाओं को, छोटे शहर के क्रिकेटर खेलने वाले लड़कों को सपने दिखाने शुरू कर दिए, कामयाब बनाना सिखा दिया धोनी ने।
जीतना सिखा दिया धोनी ने, लड़ना सिखा दिया धोनी ने। ये धोनी की कामयाबी है। और इस धोनी की कामयाबी के साथ साथ कई ऐसे युवा क्रिकेटर की भी कामयाबी की कहानी है जो धोनी के सपनों से जुड़ी हुई है। वाकई मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि धोनी एग्जाम्पल बन गए क्रिकेट के लिए, इंडियन क्रिकेट टीम के लिए, जीतने के लिए, छोटे शहरों के युवाओं के लिए कि भाई आप मेहनत कीजिए, आपके मेहनत के आगे कुछ भी नहीं है, आपके जोश, आपके जुनून, आपके जज्बे के आगे कुछ भी नहीं है। आप फोकस्ड रखिए। ना सिर्फ मैं क्रिकेट की बात कर रहा हूँ, धोनी ने सपना दूसरे खेलों में रुचि रखने वाले लोगों को भी सिखाया, सपना देखना सिखाया। आज आप जाइए ना, वो नीरज चोपड़ा हैं, बहुत बड़े खानदान से नहीं आते हैं वो भी, लेकिन देखिए सपने उनके बहुत बड़े थे। शहर छोटा था लेकिन उनके सपने बहुत बड़े थे। मैं इसलिए कहता हूँ कि खामोशी के साथ कभी-कभी कामयाबी बनने के, कामयाब बनने के सपने धोनी से सीखिए आप। कामयाब होने के सपने, कामयाब होने की कहानी है, धोनी से सीखिए आप। शहर मायने नहीं रखता है। फिलहाल SHAGIRDI के इस पेज पर इतने देर तक बने के, बने रहने के लिए आपका बेहद धन्यवाद, शुक्रिया। Good night.